हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरीके से हम अपने आइफोन के बैक एफ स्पेस को 15 GB तक एक्सेंट कर सकते हैं तो यह नीड मुझे इसलिए पड़ी क्योंकि बार-बार जब मुझे आइफोन बार-बार मुझे नोटिफिकेशन दे रहा था कि आपक और एक्स्टा 50 GB चाहिए तो आपको 75 रुपे पर मंद पे करना पड़ेगा अगर आपको 200 GB चाहिए तो 219 रुपे पर मंद पे करना पड़ेगा जो कि मैं पे करना नहीं चाहता था ठीक है और अगर आप देखेंगे कि मेरे यहां पर जो मेरा आइफोन 7 है उसका जो स्टोर में भी मेरे पास storage space नहीं है तो इस वीडियो में हम देखेंगे किस तरीके सम अपने backup space को 15 GB तक बढ़ा सकते हैं तो उसके लिए हमें एक application है वह हमें app store में जाके वहां से हमें download करनी है तो उसका नाम है Google Drive ठीक है Google Drive आपको यहां type करना है आपको search में enter करना है उसके बाद अ ईसका option है आपको show हो रहा है तो इसको आपको click करना है और इसको आपको install करना है अपने iPhone में किक मेरा भी ऑन्सटाल हो रहा है यह मेरा बिस्टोल हो चुका है इसको मुझे ओपन पर करना है उसके बाद आपको इसमें साइन इन करना है अगर आपको गूगल अकाउंट यूज कर रहे हैं तो डैरेक्टली आप उससे यहां पर लॉगिन कर सकते हैं तो मेंने कुगल के दुग साइन इन कर चुका है अब आप देखिए अब यहां पर मेरे पास में अगर अपने फोटो में जाता हूं और यहां पर फॉर ऐग्जाम्पल मैंने कोई हैंट श्टेंशूर ले रखें अपने मॉबाईल के तो फॉर ऐग्जामपल मैं हाँ पर इसक तो अब आप देखिए यह जो इमेज है वो मेरे गूगल ड्राइब में आ चुकी होगी गाइज यह देखो यहाँ पर यह इमेज आ चुकी है अब इस इमेज को मैं चाहे तो अपने लैप्टोप से भी एक्सेस कर सकता हूं बस मुझे वहाँ पर गूगल ड्राइब लोग इन करना है अपनी इमेल ड्राइब से जिससे मैंने रेश्टर किया हुआ है और मैं इस फोटो का एक ले चुका हूं तो यह थी चोटी सी वीडियो जिसके थुरू आप अपने आइफोन के बैकप स्पेस को 15GB तक बढ़ा सकते हैं विदाउट एनी पेमेंट कोई एक्स्टर पे आपको नहीं करना है अब मिलते अपने नेक्स्ट वीडियो में